हेलो फ्रेंस फिर से एक बार बहुत-बहुत सवागत है हमारा यूट्यूब चैनल में तो फ्रेंस आज हम रिवीव करेंगे लीबुलिन सिरप की तो फ्रेंस इस लीबुलिन सिरप की बिमारे में इस्तिमाल होता है क्या आपको पता है और इसका सैड़ बिट क्या है इसका प् करते हैं तो फ्रेंच यह जो देख रही है लीबुलीन सिरफ इसको सिपला कुमपानी द्वारा इसको बना जाता है और इसका कीमा थे 22 रुपिया और इसका जो कॉंबोजिशन दिया गया है इसमें लेबो सालवेटामूल 1MG दिया गया है मतलब 5 ml में 1MG सलवेटामूल दिया गया है इसमें तो फ्रेंच यह जो लीबुलीन सिरफ है एक कफ सिरफ है बच्चे के जब पहुचरा खासी होती है बहुत दिन से खासी है और साथे साथ बलगाम निकल के आती है सास लेने में दिक्कत होती है एस्तमा है तो इस सिरफ को इस सिरफ दे सकती है जो लीबु सलवेटामूल है उस एस्तमा को ठीक करने के लिए मदद करता है तो फ्रेंच आए जानते है इसका डोस क्या होता है इसका डोस है फ्रेंच तीन माहिने से माहिने तक दो एमिल करके दे सकती है और से माहिने से एक सल तक दो एमिल से तीन एमि जल तक दे सकती है और 2 से 5 सल तक एक समूझ करके दिन में तीन टाइम देनी होती है इस शीरप को तो फ्रेंड इसका कुछ साइट अवेक्ड भी है इस शीरप पिलाने के बाद आपका वाचा नीम दिया सकता है और ड्राई माउध हो सकता है पेट में दर्द हो सकता है और लूज मोशन हो सकता है और भी कुछ मैजर साइट इपक्स दिखाई दिया तो इस सिरप को तूरंद बंद करना होगा तो फ्रेंज इस सिरप इस्तिमाल करने से पहले अब नजदिक से डक्टर से जरूर सला लेके ही यूज करें तो फ्रेंज ये ती सोटी सी जानकरी लीबुलन सिरप की आपका ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता चले इस सिरप किस काम की है तो फ्रेंज मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जाए हीन